जय हिंद बच्चों। 6 जून को जैसा कि यूपीएससी ने डिक्लेयर डिक्लेयर किया था कि NDA फर्स्ट और NDA सेकंड दोनों के एग्जाम कॉमन होने हैं, दोनों का सेम पेपर होना है आपका। तो उससे रिलेटेड बहुत सारी क्वेरीज थी, बहुत सारे बच्चों ने कॉल किया, बहुत सारे बच्चों ने वेबसाइट पे भी पूछा है। तो, तो उन कंफ्यूजन को कल 16 जून को जब NDA फॉर्म का टू का नोटिफिकेशन आया तो वो सारे जो क्वेरीज थी यूपीएससी ने उसे दूर कर दिया है। उसके पहले भी उन्होंने दूर किया था। तो पहले था कि पहले भी मैंने आपको बताया था ये चीज़ 6 जून को कि NDA फर्स्ट का जो फॉर्म भरे हैं वो NDA सेकंड का फॉर्म नहीं भरेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। जिन्होंने NDA फर्स्ट का फॉर्म भरा है, अगर वो एलिजिबल हैं, एज बचा हुआ है, तो NDA 2 का फॉर्म भी उन्हें अलग से भरना है। अगर वो भरना चाहते हैं तो NDA 2 का फॉर्म उन्हें अलग से भी भरना है। NDA फर्स्ट और NDA सेकंड दोनों का एग्जाम साथ में जरूर होना है आपका, दोनों का पेपर सेम होगा। बात को ध्यान से सुने आप, NDA फर्स्ट और NDA सेकंड दोनों का पेपर 6 जून को ही होगा, दोनों का एक साथ ही पेपर होना है, दोनों का एक ही पेपर भी होगा, अलग-अलग पेपर भी नहीं होना है, लेकिन दोनों का मेरिट अलग-अलग बनेगा आपका। दोनों का मतलब NDA फर्स्ट में जो आपको सीट थी वो 418, 418 सीट था आपका, और NDA सेकंड का जो कल नोटिफिकेशन आया वो 413 है, 413 सीट है आपका। NDA फर्स्ट में 370 NDA के लिए था और 48 जो था वो नेवल एकेडमी के लिए था। NDA सेकंड में जो है आपका 370 सीट जो है वो आपका NDA में है और 43 सीट जो है आपका नेवल एकेडमी में है। तो NDA फर्स्ट और सेकंड की मेरिट अलग से बननी है, दोनों का रिजल्ट अलग-अलग आना है। NDA फर्स्ट का जो रिजल्ट आएगा रिटन एग्जाम का, वो आपका नवंबर फर्स्ट वीक में ही आ जाएगा। SSB की डेट वही जनवरी से अप्रैल तक आपका होना है NDA, और इसकी ज्वाइनिंग फिर मई में ही होनी है। NDA सेकंड का जो मेरिट आएगा, जो रिटर्न का रिजल्ट आना है, वो दिसंबर फर्स्ट में आना है आपका। तो NDA फर्स्ट की मेरिट अलग बननी है, NDA सेकंड की मेरिट आपकी अलग बननी है। तो एग्जाम आपको दोनों ही देना है, दोनों एग्जाम मतलब एग्जाम एक ही देना है आपको, लेकिन दोनों का रिजल्ट, दोनों का मेरिट अलग-अलग बनना है। तो ऐसा बच्चे बिल्कुल नहीं सोचें कि जो NDA फर्स्ट का अगर हमने फॉर्म भर दिया है तो NDA सेकंड का फॉर्म हमें नहीं भरना है। तो अगर एलिजिबल हैं तो जो बच्चे NDA फर्स्ट का फॉर्म भरे हैं वो बच्चे भी NDA सेकेंड का फॉर्म भरेंगे। फिर से ध्यान सुनिए, ध्यान से सुनिए, NDA फर्स्ट का फॉर्म जिन्होंने भर रखा है, अगर वो एलिजिबल हैं NDA सेकेंड के लिए तो NDA सेकेंड का फॉर्म वो अलग से भरेंगे, तभी उन्हें दोनों में कंसीडर किया जाएगा। दोनों मेरिट में अगर आते हैं तो आपको दोनों दो बार SSB देने का मौका मिलेगा, NDA फर्स्ट के लिए अलग से, NDA सेकंड के लिए अलग से। तो ये गलती कभी ना करें कि NDA एक ही एग्जाम होना तो एक ही फॉर्म भी भरना है। NDA फर्स्ट और NDA सेकंड दोनों का फॉर्म आपको अलग-अलग भरना है, भले एग्जाम एक ही दिन, एक ही समय, एक ही पेपर से हो आपका। और इससे रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आकर के, कमेंट बॉक्स में आकर के दीजिए। वो सारी समस्याएं, वो सारे प्रॉब्लम्स को, आपकी जो क्वेरीज है उसे दूर करने की कोशिश की जाएगी। जय हिंद, जय भारत।